Hello and welcome to JUPITER EDUCATION HUB. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप DRDO MTS 2020 में जो CBT 1, CBT 2 जो होने वाला है उसको आप कैसे आसानी से क्रैक कर सकते हैं। 90 डेज़ का मास्टर स्ट्रेटेजी मैं आपको बताने वाला हूँ। एग्ज़ाम जो है आपका वो सितंबर अक्टूबर में होने वाला है। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। स्ट्रेटेजी बताने से पहले मैं आपको कुछ ब्रीफ इंट्रोडक्शन देना चाहता हूँ CBT 1 और CBT 2 का। सबसे पहले बात करें CBT 1 जो हमारा होने वाला है, जिसको हम स्क्रीनिंग टेस्ट कहते हैं, ये आपका तीन सब्जेक्ट है इसमें। सबसे पहला सब्जेक्ट है जो है general intelligent and reasoning ability, जिसके आपके टोटल 35 क्वेश्चन आने वाले हैं 35 मार्क्स के लिए। सेकंड सब्जेक्ट है आपका जनरल अवेयरनेस, जिसके आपके 30 क्वेश्चन आएंगे 30 मार्क्स के लिए। थर्ड जो है आपका quantitative aptitude and numeric ability, जिसके भी आपके 35 क्वेश्चन आएंगे और 35 मार्क्स के लिए। टोटल आप अगर कंबाइन करेंगे इन तीनों को तो मार्क्स होंगे आपके 100 और क्वेश्चन भी होंगे 100। टोटल जो समय दिया जाएगा वो होगा आपका 90 मिनट्स, यानी कि डेढ़ घंटा। ये तो ब्रीफ इंट्रोडक्शन हो गया CBT 1 का। अब हम बात करते हैं CBT 2 की। CBT 2 की बात करें तो यानी कि जो आपका फाइनल सिलेक्शन होने जा रहा है या फिर होगा, वो होगा आपका CBT 2 के बेसिस के ऊपर। इसमें भी तीन सब्जेक्ट इन्होंने दे रखे हैं। सबसे पहला जनरल साइंस आएगा, सेकंड मैथ्स, थर्ड आपका इंग्लिश। साइंस के 40 क्वेश्चन आएंगे 40 मार्क्स के लिए, मैथ्स के 40 क्वेश्चन आएंगे 40 मार्क्स के लिए, इंग्लिश भी 20 मार्क्स के लिए आएगा और 20 क्वेश्चन होंगे। इस प्रकार टोटल यहाँ पे 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपको 100 मार्क्स के लिए, और इसमें भी सेम टाइमिंग दिया गया है आपको 90 मिनट, यानी कि डेढ़ घंटा। तो अब हम मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि किस प्रकार आप 90 डेज़ में ये एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं। जी हाँ, वो बच्चे जिन्होंने, वो स्टूडेंट्स जिन्होंने अभी तक इसकी तैयारी चालू नहीं की है, वो स्टूडेंट जिन्होंने यहाँ इसकी तैयारी थोड़ी चालू की है, थोड़ी कम कर दी है, थोड़ी बंद कर दी है, और वैसे स्टूडेंट जिन्होंने तैयारी कर दी है, वैसे स्टूडेंट जिनको अगर आप कल उठा के एग्ज़ाम हॉल में लेके जाओ और कहो कि आप एग्ज़ाम दीजिए फिर भी आप रेडी हो, उन सभी के लिए ये स्ट्रेटेजी काफ़ी काम आने वाली है। जी हाँ, सबसे पहले बात करते हैं वो स्टूडेंट जिन्होंने अभी तक तैयारी नहीं की है, उन्हें मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप जल्दी से जल्दी जितना हो सके उतना आप इसको रिवाइज़ करें, आप इसको पढ़ें और सिलेबस को कम से कम 30 दिन के अंदर अंदर आप कंप्लीट करें, क्योंकि सिलेबस ज़्यादा नहीं है। मैथ्स है, रीजनिंग है जो नॉर्मली सबको आता ही है, थोड़ा बहुत इंग्लिश है, थोड़ा बहुत साइंस पढ़ना है आपको, जी के पढ़ना है। ये होगी जो उन बच्चों के लिए जो अभी तक तैयारी उन्होंने स्टार्ट नहीं की है। लेकिन जे जिन बच्चों ने अब तैयारी स्टार्ट कर दी थी, पहले ही उनकी तैयारी कंप्लीट हो चुके हैं, उन्हें मैं सजेस्ट करूंगा कि आप एवरी संडे को एक मॉक टेस्ट ज़रूर लगाएं। जी हाँ, मॉक टेस्ट आपको एवरी संडे लगाना है जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं होता है। कहीं से भी आप मॉक टेस्ट उठा सकते हैं, जो आपको मॉक टेस्ट मिले वहाँ से आप लीजिए, उसको लगाइए।
और देखिए कि आपको कहाँ आपके वीक पॉइंट्स है, आपके कहाँ कहाँ आपके क्वेश्चंस रॉन्ग हो रहे हैं, कौन कौन से टॉपिक में आपको थोड़ा सा डिफिकल्टी आ रही है। तो आप संडे को जब मॉक टेस्ट लगाएंगे तो पूरा आपको एक वीक मिलेगा। उस एक वीक में उस उसका एनालिसिस कीजिएगा आप और उस एनालिसिस के बेसिस के ऊपर आप दूसरा मॉक टेस्ट और लगाइए नेक्स्ट संडे को। देखिए आप में काफ़ी इंप्रूवमेंट आएगा। ये स्ट्रेटेजी काफ़ी हद तक सभी के लिए अप्लाई होती है और काफ़ी इंप्रूवमेंट भी आता है। इस प्रकार आप आसानी से CBT 1 और CBT 2 क्रैक कर सकते हैं। सो ये थी एक बेस्ट स्ट्रेटेजी और एक बहुत ही अच्छा एक मैंने आपको एनालिसिस दिया CBT 1 और CBT 2 का। इसी तरीके के नए नए वीडियोस के लिए, नई नई इन्फॉर्मेशन जो आती है उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you, God bless you.